तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ad blocker के बारे में। Ad blocker क्या होता है, कैसे काम करता है, किस चीज के लिए यूज किया जाता है, क्या हमें ad blocker अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में यूज करना चाहिए या नहीं, वो सेफ होता है या नहीं होता है, इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो प्लीज बिना स्किप के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रशांत, आप देख रहे हो the secret of gadget. तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि ad blocker क्या होता है। दोस्तों ad blocker एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होती है। अगर आप कंप्यूटर के लिए यूज कर रहे हो तो वहां पर हमें ad blocker का टूल मिल जाता है, और अगर आप मोबाइल के लिए यूज करना चाहते हो तो आपको प्ले स्टोर पर वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन मिल जाती है। आप प्ले स्टोर पर बहुत सारे एप्लीकेशन आपको मिल जाएंगे ad blocker के लिए, और आप अगर गूगल पर सर्च करते हो अपने लैपटॉप के लिए तो आपको बहुत सारे सॉफ्टवेयर वहां पर देखने के लिए मिलेंगे। तो ad blocker में फ्री और पेड ये दो वर्जन आपको देखने के लिए मिलेंगे। आप फ्री में भी यूज कर सकते हो और पेड में भी यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं कि ad blocker क्या होता है। दोस्तों जब भी हम अपने किसी भी वेबसाइट विजिट करते हैं, किसी भी वेबसाइट पर हम सफरिंग करते हैं, हम इंटरनेट यूज करते हैं, तब हम काफी सारे वेबसाइट को यूज करते हैं और वेबसाइट पर हमें बहुत सारे एडवर्टाइज दिखाए जाते हैं, जिससे कि हम बहुत इरिटेट हो जाते हैं उस एडवर्टाइज को देखते हैं। तो ad blocker क्या करता है कि जब भी हम किसी वेबसाइट को यूज करते हैं और मान लो आपने अपने कंप्यूटर, मोबाइल या फिर लैपटॉप में ad blocker को इंस्टॉल कर लिया है, तो जब भी आप इंटरनेट का यूज करोगे और आप किसी वेबसाइट पर विजिट करते हो तो ad blocker ऑटोमेटिकली उन सारे वेबसाइट्स में जो भी एड लगाए हुए रहते हैं उन सारे एड्स को वो ऑटोमेटिकली ब्लॉक कर देता है और हमें वो नहीं दिखाई देता है। और उससे क्या होता है कि हमारा जो ब्राउजिंग एक्सपीरियंस है वो काफी हद तक अच्छा बढ़ जाता है, यानी कि वहां पर जो एड्स की वजह से आपका जो पेज का लोडिंग टाइम है वो ज्यादा बढ़ जाता है। लेकिन अगर आप ad blocker use कर रहे हो तो ad blocker के थ्रू वो जो एड्स है उस पेज पर जितने भी एड्स लगे हुए रहते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, और उसे जब भी आप उस पेज को विजिट करते हो वो पेज झट से ओपन हो जाता है, यानी वो फास्टली ओपन हो जाता है, क्योंकि ad blocker के थ्रू उस पेज के ऑलरेडी जो एड्स थी वो ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो गई है, यानी कि उस पेज का जो लोडिंग टाइम है वो बहुत ज्यादा कम हो गया है और उस पेज का जो लोड है वो बहुत ज्यादा कम हो गया है। तो उसकी वजह से हमारा जो ब्राउजिंग एक्सपीरियंस है वो काफी हद तक बढ़ जाता है और हमारे उसमें जो भी हमारा जो डेटा है वो काफी हद तक सेव हो जाता है। तो बेसिकली इस पर्पज के लिए हम ad blocker का यूज करते हैं। अब आते हैं कि ad blocker सेफ है हमें ब्राउजिंग एक्सपीरियंस के लिए, हमारे अच्छे ब्राउजिंग एक्सपीरियंस के लिए या फिर हमारे इंटरनेट सफरिंग के लिए, हमारे पर्सनल इन्फॉर्मेशन के लिए। तो देखो, ऐसे में हमें बहुत सारे एप्लीकेशंस मिलते हैं फ्री में भी और पेड में भी। अगर आप पेड लेते हो तो अच्छी बात है, फ्री लेते हो तो भी कोई बात नहीं। वहां पर हमारे ईमेल आईडी या फिर हमारी थोड़ी बहुत पर्सनल इन्फॉर्मेशन वहां पर उन जो भी एप्स रहते हैं वहां पर हमें देनी पड़ती है। तो ये बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आपकी वहां पर भी स्टोर हो जाएगी, यानी कि उनके डेटाबेस पर स्टोर हो जाती है।
लेकिन आपको ये एक चीज जरूर ध्यान रखने की, जब भी आप कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वहां पर ऐड कर रहे हो अपने फोन में या फिर अपने कंप्यूटर फिर लैपटॉप में, वैसे तो कंप्यूटर और लैपटॉप में कोई परमिशन मांगी नहीं जाती, लेकिन वहां पर भी रिस्की होता है। आप पहले उस सॉफ्टवेयर की जो वेबसाइट है उसे वेरीफाई कर लेना, या फिर आप अपने फोन में जो भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रहे हो वो एक बार जरूर से चेक कर लेना, या फिर आप जब भी अपने मोबाइल में उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे तब वहां पर देख लेना कि आप उस सॉफ्टवेयर को कौन कौन सी परमिशन दे रहे हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस सॉफ्टवेयर को मेरी इस परमिशन की कोई जरूरत नहीं, यानी कि आपके स्टोरेज की या फिर आपके गैलरी के लोकेशन की या फिर किसी के भी उस Microphone की, कैमरा की, अगर उस सॉफ्टवेयर को कोई जरूरत नहीं है तो आप उस परमिशन को डिनाई भी कर सकते हो। तो बेसिकली इन्हीं चीजों का हमें ध्यान रखना है कभी भी हमें अपने थर्ड पार्टी एप्लीकेशन हमारे मोबाइल में इंस्टॉल करते समय। तो बेसिकली दोस्तों Ad Blocker का यूज वेबसाइट पर दिखाई जाने वाली एड्स को ब्लॉक करने के लिए किया जाता है। तो I hope दोस्तों अभी आपको समझ में आया होगा कि Ad Blocker का यूज क्यों करते हैं और हमें Ad Blocker का यूज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, साथ ही साथ साइड में जो बेल आइकन है उसे भी दबाकर ऑल पर क्लिक कर देना, क्योंकि मैं हर रोज ऐसे ही नए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, stay safe and healthy.